नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। Bigg Boss सीजन 17 के घर के अंदर इस हफ्ते नॉमिनेशन टास्क जो है वो खत्म हो चुका है और नॉमिनेशन टास्क के खत्म होने के बाद Bigg Boss सीजन 17 के घर से बेघर होने के लिए कौन-कौन से कंटेस्टेंट नॉमिनेट हुए हैं, ये बात आप सभी दर्शकों को हम बताएंगे दोस्तों आज के खास रिपोर्ट में। और इस नॉमिनेशन की प्रक्रिया के दौरान किसे बड़ी पावर मिली और किसका इविक्शन जो है Nominated Contestant में से जिनका हो सकता है, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick Tv News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों, तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। चलिए बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में आप सभी दर्शकों को यही बात। नॉमिनेशन की जो टास्क है वो खत्म हो चुका है और इस नॉमिनेशन के टास्क के दौरान Bigg Boss के मेकर्स ने करंट कैप्टन औरा को सबसे बड़ी पावर दी, सबसे बड़ी जिम्मेदारी दी, नॉमिनेट करने का सबसे बड़ा अधिकार औरा को मिला। अब आपको बताते हैं दोस्तों, ये एक तरीके का चेन रिएक्शन जो है वो टास्क था। और आपको बताना चाहते हैं औरा सबसे पहले किसी कंटेस्टेंट को नॉमिनेट करेंगे और वो कंटेस्टेंट किसी और को नॉमिनेट करेंगे, ऐसे कर कर आगे चलता जाएगा जब तक कि इस शो से बेघर होने के लिए कुल छह कंटेस्टेंट नॉमिनेट नहीं हो जाते। तो आपको बताना चाहते हैं इसमें औरा ने सबसे पहले नॉमिनेट किया आयशा खान को और आयशा खान को रीजन ये बताया कि आयशा जो है काफी ज्यादा उन्हें लगता है कि वो झूठी हैं और इसी वजह से वो उन्हें नॉमिनेट करना चाहते हैं। उनकी जो रियल पर्सनालिटी है Bigg Boss सीजन 17 के घर के अंदर वो सही नहीं है। ये बात <coughs> कहते हुए औरा, औरा ने आयशा को नॉमिनेट किया। अब इसके बाद आयशा जो है उसने फिर से, अ, यहां पर नॉमिनेट किया किसी और को नहीं बल्कि औरा को नॉमिनेट किया और औरा को नॉमिनेट किया और यहां पर दो कंटेस्टेंट नॉमिनेटेड हो गए हैं, औरा और आयशा। और आयशा ने औरा को नॉमिनेट करते हुए रीजन में क्या बताया, रीजन में कहा कि इन्हें जो है काफी ज्यादा दिक्कतें हैं मुझसे और साथ ही साथ मुझे इनकी, ए, मतलब मुझे इनकी शो में रहने से दिक्कत है क्योंकि इनका लैंग्वेज, इनको लैंग्वेज ना समझ में आता है ना इनकी लैंग्वेज मुझे समझ में आता है, ये कहकर उन्हें नॉमिनेट कर दिया। अब औरा जो है अभिषेक कुमार को नॉमिनेट करते हुए नजर आए दोस्तों, अभिषेक कुमार को नॉमिनेट करते हुए नजर आए। अब अभिषेक कुमार जो है यहां पर समर्थ को नॉमिनेशंस में डालते हुए नजर आए और ये तो काफी ऑब्वियस था समर्थ को नॉमिनेट करने का और कोई रीजन तो उनके पास था भी नहीं। अब इसके बाद समर्थ ने किसे नॉमिनेट किया, समर्थ ने यहां पर नॉमिनेट किया दोस्तों मुनव्वर फारूकी को। मुनव्वर फारूकी को वो नॉमिनेट करते हुए नजर आए और रीजन में क्या कहते हुए नजर आए, वो रीजन में ये बात बताते हुए नजर आए दोस्तों, ये कहते हुए नजर आए, नॉमिनेट करते हुए नजर आए यहां पर न, मतलब किसी और को नहीं बल्कि आ, स, मतलब समर्थ मुनव्वर को और मुनव्वर को नॉमिनेट करते हुए नजर आए क्योंकि उनको तो पहले से ही पसंद नहीं है ना मुनव्वर फारूकी। और मुनव्वर फारूकी एक वुमनाइजर है वुमनाइजर है लड़कियों का इस्तेमाल करके गेम में आगे बढ़ना चाहते हैं लमकान ढिमकान की बातें जो हैं वो करते हुए नजर आए। अब यहाँ पर मुनव्वर फारूकी ने किसको नॉमिनेट किया? हमेशा की तरह मुनव्वर फारूकी जो है ऐश्वर्या को टारगेट करते थे या तो अरुण को टारगेट करते थे, तो अरुण बच गए तो अरुण को वो नॉमिनेट करते हुए नजर आए और कहते हुए नजर आए कि इनका शो में कंट्रीब्यूशन बिल्कुल नहीं है और ये शो में नहीं रहना चाहिए। तो इस तरह से नॉमिनेट हुए हैं यहां पर अभिषेक कुमार और औरा और साथ ही साथ आयशा और समर्थ, मुनव्वर फारूकी, इसके अलावा अरुण, ये कंटेस्टेंट जो है वो नॉमिनेट हो चुके हैं। अब आपको बताना चाहते हैं किस पर इविक्शन की गाज जो है वो गिर सकती है। तो इविक्शन की गाज जो है इस हफ्ते डबल इविक्शन हो सकता है और डबल इविक्शन के तहत अगर देखा जाए तो औरा एक है और दूसरे कंटेस्टेंट जो है अरुण है, यानी कि जोड़ी और मतलब एक तरीके से जो ये तो जोड़ी बनी हुई है औरा अरुण की, ये दोनों जो है इस हफ्ते घर को छोड़कर जो है वो जा सकते हैं, इविक्ट हो सकते हैं। तो ये सारी की सारी खबरें जो हैं इविक्शन से जुड़ी है। और आपका क्या कहना है इन Nominated Contestant में से किसे आप शो से बाहर बेघर होता हुआ देखना चाहते हैं? कमेंट के जरिए आप हमें यह बात जरूर बताएं और साथ ही साथ आप हमें यह भी बात कमेंट के जरिए जरूर बताएं कि आपको क्या लगता है इस पर कमेंट के जरिए जरूर बात बताएं। तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए बिल्कुल भी। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों।